हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। एंड एक बार फिर से मैं आपके सामने हूं हाजिर अपने इस मॉक टेस्ट को लेकर के, जहां पर मैं आपको सिखा रहा हूं कि आपके एग्जाम में ये ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं। लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं मेरी आवाज़ और वीडियो आपको नहीं आ रही होगी, बता देते एक बार यहाँ पे सभी बच्चे और जितने भी दोस्त हैं उनके साथ ये वीडियो का लिंक शेयर कर दो भाई, थोड़ा सा गर्दा मच जाना चाहिए ताकि साढ़े दस बज चुके हैं और साढ़े दस बजे हम लोग क्या कर रहे हैं, मॉक टेस्ट को लगाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर एक बात लिखी हुई है, सफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो, क्या कमी रह गई उसको बार बार देखो और सुधार करो। बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोई नहीं जानता है कि कौन हो तुम, लेकिन कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो ये साल जिसमें हम लोग गर्दा उड़ाने वाले हैं, या दुनिया को बताने वाले हैं चिल्ला चिल्ला करके, ये चिल्ला करके बताने नहीं है कि मेरा सिलेक्शन हो गया, ये अपने आप लोगों को जो है वो पता चल जाएगा, दूर तक आवाज जाएगी। तो इसी उम्मीद में एक बार फिर से मैं पंकज चौबे आपका स्वागत करता हूं testbook डॉट कॉम पे, जहां पर हम सीखने वाले हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको क्रमशः छह महीने, तीन महीने, एक साल और जनवरी के करंट अफेयर्स कराए हुए हैं, जो कि आपको मेरे द्वारा कराए गए जो करंट अफेयर्स मिल गए होंगे। पी डी एफ भी उसकी आपको मैंने यहाँ पर प्रोवाइड कराई हुई अपने टेलीग्राम चैनल पर। और बच्चों यहाँ पर साढ़े दस बजे मैं रोज प्रैक्टिस कराता हूँ आप लोगों को कुछ ऐसे क्वेश्चंस की जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना एकदम प्रचंड है। लेकिन आगे पढ़ने से पहले यहाँ पर मैं चाहूंगा कि यार सपोर्ट और प्यार जो आप लोग बना करके रखे हुए हो वो कंटिन्यूअस दिखना चाहिए। और साढ़े दस बजे जो है ये क्लास में आप सभी लोगों को आना अनिवार्य हो जाता है। गाइज आपका एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे स्वागत है जहां पर एस एस सी में लगभग अट्ठारह हजार छह सौ छब्बीस बच्चों ने अपनी जो है वो सिलेक्शन लिया, अपने जो ड्रीम जॉब है उसको अचीव किया है। अब आपकी बारी है, आप भी यहाँ पे सिलेक्शन ले सकते हो। एस एस सी का फ्रेशर बैच ज्वाइन कर सकते हो, कूपन कोड मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। ये आप कूपन कोड का इस्तेमाल करिए और यहाँ पर आकर के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। गाइज यहाँ पर जिन लोगों का testbook पास खत्म हो गया उन लोगों के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर दो दिन आपको मिलने वाले हैं छह महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी जब आप खरीदते हैं testbook का पास, जहां पर आपको मिलते हैं कई सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट। तीन सौ निन्यानवे रुपए की जगह पे आपको तीन सौ साठ रुपए पे करने पड़ेंगे अगर आप कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे पंकज सी नो। जब आप कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे pack pass, pack pass coupon code का इस्तेमाल करिए और आपको मिलेगा बिना स्पेस के, तो आपको मिलेगा ये जो तीन सौ निन्यानवे वाला है तीन सौ साठ रुपए में। और अभी आज के लिए जो ऑफर है अट्ठारह महीने का ये आपको मिल रहा है, ठीक है। ये रहा आपके सामने पैक पास कूपन कोड। चलेगा इस तो हो चुके हैं पचास लोग, पचास लोगों के साथ शुरुआत की जा रही है। और यहाँ पर है ना आप लोगों का प्यार और सपोर्ट ही हमको मोटिवेशन देता है। शायद आपको ये बात पता होगी, ये आपके सपोर्ट और प्यार की वजह से ही जो है वो हम मोटिवेटेड होते हैं। सुबह छः बजे से लेकर के पाँच घंटे की क्लास हो या हो हमारे तीन घंटे की क्लास या लगातार बिना छुट्टी के तीन महीने पढ़ाना हो, सब वो आपका ही मोटिवेशन है। तो एक बार सभी लोग जय हिंद के साथ शुरुआत करेंगे और यहाँ पर पूरे लेक्चर को जो देखेंगे और साथ ही साथ आपको पी डी एफ भी मिलेगी। जल्दी से फटाफट यहाँ पर जय हिंद लिख देंगे।
चलिए, मैं इंतजार कर रहा हूं बच्चों यहां पर आपके आ, कमेंट का और आप लोगों का इंतजार कर रहा हूं। जो लोग यहां पर देर से आते आए प्लीज जल्दी आया करिए। चलिए तो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला, इनमें से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का हमारा पोर्ट सिटी नहीं है? यहाँ पर इसके ऊपर फो, फोकस करते हैं। बंदरगाह शहर नहीं है, सूत काजेंडोर है, बालाकोट है, धौलावीरा है या कुंतसी है। गाइस क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट और cgl की तैयारी कर रहे हो या एनटीपीसी टीयर टू के एग्जाम के जाने देने वाले हो, इंपॉर्टेंट बहुत महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। जनता यहाँ पर बोल रही है सर सही उत्तर होना चाहिए, जितने लोग बोल रहे हैं सर सही उत्तर होना चाहिए, सही उत्तर होना चाहिए, मुझे भी लग रहा है इसका सही उत्तर होना चाहिए धौलावीरा। हमारे हिंदुस्तान में चालीसवीं यूनेस्को हेरिटेज साइट बनी है जिसको हम लोग धौलावीरा बोलते हैं। ये हमारा पोर्ट सिटी नहीं है, समुद्र के किनारे का हिस्सा नहीं है, कच्छ के रण क्षेत्र में आपका पड़ता है। चालीसवें हमारी हेरिटेज साइट है, तो आप इसके ऊपर टिक करेंगे आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, तो धौलावीरा यहाँ पे सही जवाब है, याद रखिएगा। लूनी नदी के किनारे आपको ये देखने को मिलेगा। हमारे जोशी साहब ने इसकी खोज की थी। अगला क्वेश्चन है आपको बताना है कि हमारे यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन को खत्म करके डायरेक्ट क्राउन शासन कौन से साल में आया था? डायरेक्ट क्राउन शासन ग्यारह में, सत्रह सौ पंचानवे में, अठारह सौ अट्ठावन में या सत्रह सौ सरसठ में? डायरेक्ट क्राउन रूल की बात सर यहाँ पे कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमेशा किसी ना किसी क्रांति का कोई ना कोई रिजल्ट आता है। भले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति फेल हो गई, लेकिन अंग्रेजों को इससे बहुत नुकसान हुआ और उन्होंने यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट एक्ट के तहत हमारे ईस्ट इंडिया कंपनी को एबॉलिश किया और डायरेक्ट क्राउन का शासन आ गया और पोस्ट का नाम पड़ा था गवर्नर जनरल की वायसराय। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर एक वो लाइन लिखी हुई है, वह चेरी है। अवध के राज्य के बारे में उन्होंने बोला था, अवध वह चेरी है जो एक दिन हमारा निवाला बन जाएगी, हमारे बन मस्का में लगा करके इसको हम खा जाएंगे। लॉर्ड कार्नेवलिस है, लॉर्ड कर्जन है, यहाँ पे लॉर्ड हेनरी हार्डिंग्स है या लॉर्ड डलहौजी है। अवध को चेरी के बराबर तुलना कर दी थी इन्होंने। तो गाइज ये हमारे देश में डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स मतलब राज्य अपहरण नीति लेकर के आने वाले थे। सबसे पहला राज्य सतारा था जिसको जिन्होंने ने अपहरण कर लिया था क्योंकि वहां पर कोई वारिस नहीं था। इसके अलावा संभलपुर, जैतपुर, झांसी को भी इन्होंने अपना जो है वो निवाला बनाया था। और फिर ये अवध के बारे में बोल रहे थे कि ये चेरी है, इसको हम एक दिन निपटा देंगे। तो ये थे हमारे डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी। जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है, चार नंबर is correct answer. Bharat में किस दिशा में बलित पर्वों से पर्वत नहीं है? यहां पर फोल्ड माउंटेन हमारे नहीं देखने को मिलेंगे हिंदुस्तान में। वेस्टर्न पार्ट है, नॉर्थ वेस्ट पार्ट है, नॉर्थ इंडिया है या नॉर्थ ईस्ट मानसून हमारा पार्ट है। तो गाइस अगर हम बात करेंगे हमारे पर वलित पर्वत नहीं है, यहां पर ब्लॉक माउंटेन आपको देखने को मिलेगा। तो अगर नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट की बात करेंगे तो यहां पर हिमालय है।
नॉर्थ वेस्ट की बात करेंगे तो वहां पर अरावली माउंटेन है जो कि हमारे फोल्ड माउंटेन है। तो यहां पर जो सही जवाब हो जाएगा, यहां पर वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया जहां पर कोई भी बलित पर्वत नहीं है, ठीक है। तो हमारा जो नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट है वहां पर हिमालय है, नॉर्थ वेस्ट में हमारा अरावली है, लेकिन वेस्टर्न पार्ट में कोई भी वलित पर्वत नहीं है। ए नंबर ऑप्शन सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, यहां पर हमारे जो डिपार्टमेंट है जो शेड्यूल नंबर सेवन में लिस्टेड है, कौन से शेड्यूल? शेड्यूल नंबर सेवन में सबसे ज्यादा डिपार्टमेंट किसके पास है? स्टेट के पास है, यूनियन है, कॉन्करेंट है या रेसिडुअल लिस्ट है? सबसे ज्यादा डिपार्टमेंट किसके पास है? गाइस जनता सौ के ऊपर लेके चलते हैं आंकड़े को, सात मिनट हो चुके हैं। इंपॉर्टेंट क्लास है, हमारे एग्जाम्स जो है वो अब सर पे खड़े हुए हैं। मतलब बोलते थे ना पहले हमारे एग्जाम्स हमारे जो है वो सर पर आ चुके हैं चलते चलते, तो जब सर पर आ जाते हैं तो भैया मेहनत बहुत रफ्तार से करनी पड़ती है। <clears throat> बहुत बढ़िया, जनता ने यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया है। सर सेवन शेड्यूल में हमारी संघ सूची में सबसे ज्यादा हमारे विषय है, याद रखिएगा। संघ सूची में हमारे अगर सेवन शेड्यूल की बात करेंगे तो सौ हमारे सौ सेवन शेड्यूल में यूनियन लिस्ट और हमारे स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट आती है। हमारे यूनियन लिस्ट में सौ सब्जेक्ट के ऊपर बातें की गई हैं, है ना, और कॉन्करेंट लिस्ट में सबसे कम है बावन सब्जेक्ट हमारे कॉन्करेंट लिस्ट में आएंगे, ठीक है। तो यूनियन लिस्ट के ऊपर टिक करते आगे बढ़ जाते हैं। गाइज यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि birth place of Gautam Buddha कहां पर आपको देखने को मिलेगा? लुम्बिनी है, सारनाथ है, यहाँ पर बोध गया है या वैशाली है। गाइज इसको चालीस प्रतिशत जनता ने सही किया हुआ है और पांच परसेंट जो जनता है ये इसको स्किप किए, मतलब ज्यादातर जनता को पता है। गाइज ये हमारी स्मार्ट बुक का एक क्वेश्चन है जो आपको फिजिकल फॉर्म में जो किताब को खरीदना चाहते हैं, स्मार्ट बुक है जहां पर आप टॉपर के साथ अपने कंपेयर देख सकते हैं। तो ये अमेजन पर आपको अवेलेबल है, लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो वहां पर बैंक की एस एस सी के सारे हमारे, चाहे वो हमारा मैथ्स हो, रीजनिंग हो, जी एस हो, सब अवेलेबल है दोनों लैंग्वेज में, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। cgl दो हज़ार का जब हमने एग्जाम में दो हज़ार तेरह का दिया था तो वहां पर गौतम बुद्ध के हमारे ईयर को पूछा था, तो पाँच सौ तिरसठ बिफोर क्राइस्ट में इनका जन्म हुआ था। ये cgl में पूछा गया है कि इनका जन्म कौन से ईयर में हुआ था। लुम्बिनी शायद सभी को पता है, आठ सेकंड के अंदर इसका जवाब लोगों ने दे दिया है। बहुत बढ़िया, तो आठ सेकंड के अंदर जनता ने यहाँ पर जवाब दे दिया है। आगे चलते अगला क्वेश्चन यहाँ पे बनाते हैं। हमारे पृथ्वी के क्रस्ट पर सबसे ज्यादा पाया जाने वाला एलिमेंट कौन सा है, तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन है, सिलिकॉन है, एल्यूमिनियम है या आयरन है? देखते हैं कितने लोगों को पता है। और उम्मीद करते हैं यार <laughs> मुझे डेली डेली बोलना अच्छा नहीं लगता है कि भाई समय पे आया करो, अच्छा लगता है क्या कि सर डेली बोले कि सर समय पे आया करो, टाइम पर आया करो, टिक करके खेलते हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चन यहाँ पे लगाते हैं। <coughs> तो यहाँ पे आकाश बोले सर एल्यूमिनियम होना चाहिए, नीतीश पाठक का मानना ऑक्सीजन होना चाहिए, सचिन का मानना है सर आयरन होना चाहिए। तो गाइज यहाँ पर हमसे एलिमेंट पूछा गया है, तो एलिमेंट मेटल में बहुत अंतर होता है। तो आकाश यहाँ पे जो सही जवाब है वो है ऑक्सीजन। तो जरा हम इस परसेंटेज को समझते हैं। तो क्रस्ट का मतलब होता है हमारे ऊपरी भाग और इन्वायरमेंट वाला जो हिस्सा है उसको हम लोग क्रस्ट बोलते हैं। यहाँ पर सबसे ज्यादा मतलब सैंतालीस परसेंट लगभग छियालीस दशमलव कुछ परसेंट ऑक्सीजन होती है। फिर दूसरे नंबर पे सिलिकॉन आता है, फिर एल्यूमिनियम आता है, then उसके बाद से आयरन, कैल्शियम एंड अदर आते हैं। लेकिन यहां पर अगर मेटल पूछ लेता, जैसे कि आकाश एल्यूमिनियम बोल रहे थे, उसका जवाब अगर एलिमेंट की जगह पर पूछता सबसे ज्यादा मेटल कौन सा पाया जाता है, तो oxygen is not metal, silicon is not metal, तब आपका जवाब एल्यूमिनियम हो जाएगा एट परसेंट। लेकिन अगर ओवरऑल कंपोजिशन पूछा गया तो कई लोग आयरन जवाब दे रहे थे, तो अगर यहां पर क्रस्ट की जगह पर लिखा होता कि अर्थ पर हमारे क्रस्ट को मैं डिलीट कर देता हूं, क्रस्ट नहीं हमारे ओवरऑल अर्थ पर पूछ लेता, तब आपका सही जवाब आयरन हो जाता। आयरन यहां पर उनतीस परसेंट पूरे अर्थ में, हमारे कोर तक आप जाओगे तो सबसे ज्यादा हमारा आयरन होता है उनतीस परसेंट, ऑक्सीजन दूसरे पे आ जाता है पंद्रह परसेंट और सिलिकॉन जो है वो तीसरे पे आ जाता है <laughs> सॉरी ऑक्सीजन पैंतीस परसेंट है, सिलिकॉन पंद्रह परसेंट है। तो ये हमको याद रखना है गाइज, ये हमारे एग्जाम में आता है और काफी कंफ्यूज करता है। हमारे अर्थ की जो हमारे लेयर होता है, अगर आप इंटरनल अर्थ की बात करेंगे, क्रस्ट, मेंटल और कोर होता है। सबसे ज्यादा जो मास परसेंटेज है वो हमारे किस में होता है, मेंटल में होता है छियासठ परसेंट और वॉल्यूम परसेंटेज तिरासी परसेंट होता है, जबकि कोर में ये तैंतीस और सोलह परसेंट हो जाता है, जबकि क्रस्ट में तो नाम मात्र का सिर्फ एक एक परसेंट होता है। जितने लोगों को ये बात थोड़ा समझ में आ गई है वो मुझे जरा एक बार हाथ मार देंगे मेरे हाथ में, गिव मी हाई फाई। सब लोग यहाँ पर मेरे को हाथ मारेंगे जितने लोगों को समझ में आ गया है जल्दी से। तो गाइस ये इजी कॉन्सेप्ट है और यहाँ पर याद रखना है कि हमको कहाँ पर टिक क्या करना है। समझ में आ रहा होगा तो आप लोग मुझे बताएंगे सर समझ में आ रहा है, और उम्मीद करते हैं कि यार सौ लोग हो जाते हैं यार, अभी तक हम लोग सौ लोग नहीं हुए हैं और दस मिनट हो चुका है वीडियो शुरू हुए। ठीक है, तो यहाँ पर जनता सभी के दिमाग में आ गया क्वेश्चन, आज के बाद पूछूंगा, आगे इसी पर रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा, गलत मत करना, उम्मीद करता हूं आप गलत नहीं होना चाहिए। चलिए आगे की तरफ चलते अगले क्वेश्चन को बनाते हैं। बुल मार्केट, हमारे इकोनॉमिक्स में बुल का रिलेशन क्या होता है, बुल का मतलब होगा क्या? जब शेयर का आशावादी मतलब ग्रो कर रहा है, शेयर जो है वो नीचे की तरफ जा रहा है, मार्केट हमारा सैचुरेशन में है, या इनमें से कोई नहीं। बुल एंड बियर, शायद हर्षद मेहता जो है वो हम लोगों ने <coughs> हर्षद मेहता वाला जो वेब सीरीज है वो हम लोगों ने सभी ने देखा था, उसको हमने देखा, बेस्ट वेब सीरीज थी हमारे दो हज़ार बीस की। दो हज़ार इक्कीस में हमने दादा साहब फाल्के अवार्ड में देखा कि हमारी बेस्ट वेब सीरीज जो है वो कैंडी को दिया गया है। हमने आज सुबह पूरा डिस्कस किया हुआ है और हम अब कंप्यूटर जिसे बोलेंगे वो पार्ट हमारे उस करंट अफेयर्स का अलग से भी पब्लिश किया जाए, जिससे कि आप लोगों को थोड़ा सा फायदा मिले। तो यहाँ पर जनता बोली है सर बुल का मतलब होता है ऊपर जाना एंड बियर का मतलब होता है नीचे आना। तो आशावादी दृष्टिकोण एक नंबर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है, और बियर का मतलब होता है नीचे आना। तो बुल मार्केट ऊपर मतलब मार्केट प्रॉफिट में जा रहा है और बियर का मतलब है नीचे आना।
चलिए आगे तब चलते अगला क्वेश्चन है, नंद वंश की स्थापना किस वंश को उखाड़ फेंकने के बाद की गई थी? क्वेश्चन को जरा ध्यान से पढ़ते हैं। Nanda empire was established after overthrown the which dynasty? Chalukya है, कारकोटा है, शिशुनाग है या पाल वंश है? आपके सामने ऑप्शन लिखे, क्वेश्चन को ध्यान से आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है। पाठक साहब, रोहित सोनी, वगीसा, मनोज, प्रशांता, सभी लोग बोल रहे हैं कि सर यहाँ पर हमारा शिशुनाग डायनेस्टी होना चाहिए। शिशुनाग डायनेस्टी के हमारे आ, समाप्ति के बाद हमारे यहाँ पर नंद वंश की स्थापना हुई और इसकी स्थापना करने वाले महापद्मानंद थे। आठ अलग अलग रूलर यहाँ पर थे। अंतिम राजा थे घनानंद, जिनको मौर्य वंश के शासक ने हराया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो यहाँ पर शिशुनाग वंश जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। आगे चलते आपको एक नंबर देता हूं यार, इस क्वेश्चन में हमको इसको अचीव करना है, ठीक है। छोटे छोटे लक्ष्य बनाते हैं यहाँ पे, है ना। ये मेरा लक्ष्य है जो तुम लोग पूरा करोगे और तुम्हारे लक्ष्य को हम लेकर के चल रहे हैं, तुम्हारे कंटेंट को हम लेकर के चल रहे हैं। तो गाइज ये छोटा सा लक्ष्य अब आपके लिए है, ठीक है। सभी लोगों को एकजुट होकर के, जो नए बच्चे हैं जो रेगुलर आते हैं, जरा एकजुट हो जाएंगे तभी ये लक्ष्य के पास हम लोग पहुंचेंगे। चलिए अगले चलते हैं। यहां पर एक क्वेश्चन है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया था उसके सदस्य कौन थे? हमारे संविधान सभा में आप लोगों ने देखा था कि जो सदस्य का चुनाव हुआ था वो किसके द्वारा किया गया था। हमारे राजनीतिक दलों के नामित लोग थे, डायरेक्ट जनता ने चुना था, ये हमारे गवर्नर जनरल ने इनको नामित किया था, या विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित किए गए थे। जरा सोच करके अच्छे से बताइए। हमारे यहाँ पर जो अलग अलग सीटें थी तीन सौ नवासी, उसमें से हमारे मेंबर्स को चुना गया था, ठीक है, जिसमें से प्रिंसली स्टेट्स ने में पार्टिसिपेट करने से मना किया और दो सौ चौरानवे सदस्य जो थे वो आकर के इसमें हमारे संविधान सभा में चुने गए। तो गाइज यहाँ पर जनता ने जवाब दिया है कि सर डायरेक्ट पीपल होना चाहिए। कई लोग बोले हैं हमारे लेजिस्लेटिव असेंबली थी तीन सौ नवासी, वहां से लोगों को चुन करके पहुंचाया गया था। तो यहाँ पर जितने लोग डी नंबर बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। D number is a correct answer. संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव हमारे तीन सौ नवासी जो लेजिस्लेटिव असेंबली थी वहां से किया गया था। आगे चलते अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास कि भूरा सिंह भर सिंह भूरा सिंह बारह सिंघा है, यहां पर होना चाहिए बारह सिंघा है, वो किसका हमारा मस्कट है? पेंच का है या पन्ना का है, कन्ना का है या बांधवगढ़ नेशनल पार्क का है? कहाँ का ये हमारा मस्कट है? तो जनता ने बताना शुरू कर दिया, लेकिन अब भी मैं यहाँ पर हैरान हूं कि हम लोगों ने अभी इस आंकड़े को टच नहीं किया हुआ है, एक सौ बीस प्लस। गाइज थोड़ा सा जोर दिखाइए, जो जहां पे जोर आजमाइश थोड़ी सी होनी चाहिए ना। तो यहाँ पर जनता बोलेगी सर बारह सिंघा जो है वो हमारे कान्हा नेशनल पार्क में देखने को मिलेगा और ये हमारा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है पूरे इंडिया का, मध्य प्रदेश में देखने को मिलेंगे। गाइस ये सारे के सारे नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के हैं जो आपको याद रखने हैं। चलिए आगे तक चलते हैं। हरियाणा का वो कौन सा शहर है जहां पर हमारे मेटल और ब्रास का सबसे ज्यादा काम होता है? मेटल और ब्रास का जो कॉम्बिनेशन है वो सबसे ज्यादा होता है। यहां पर रेवाड़ी है, भिवानी है, जींद है या सिरसा है। ब्रास जिसको हम लोग बोलते हैं कॉपर प्लस जिंक, यहाँ पे कॉपर और जिंक को मिलाएंगे तो ब्रास बनता है और ये सबसे ज्यादा होता है रेवाड़ी में। रेवाड़ी और मुजफ्फरनगर मुजफ्फरनगर जो हमारी मुजफ्फरपुर या नहीं मुजफ्फरनगर, ये पैसेंजर चलती थी और मैं मेरठ जाया करता था इस पैसेंजर में बैठ के, कभी कभी बिना टिकट के भी गया हूँ। तो रेवाड़ी यहाँ पर फेमस है। और उत्तर प्रदेश में जिसको हम लोग पीतल नगरी बोलते हैं वो है हमारा मुरादाबाद। मुरादाबाद यहाँ पे हमारे उत्तर प्रदेश का। अगला क्वेश्चन बनाते हैं, शिवाजी की माँ का नाम क्या था? अभी हमने देखा कि उन्नीस फरवरी को शिवाजी जयंती थी और हमने यहाँ पर महाराष्ट्र में तो हम मतलब शिवाजी के ऊपर हम लोग एकदम जान छिड़कते हैं महाराष्ट्र के लोग। तो शिवाजी की माँ कौन थी जिससे वो बहुत ज़्यादा प्रेरित थे? तो यहाँ पर जनता बोली सर शिवाजी की जो माँ है उनका नाम जोधाबाई, मन्नती, ताराबाई और जीजाबाई में अगर पिक करना होगा तो हम जाएंगे जीजाबाई जी की तरफ, क्योंकि ये बिल्कुल सही जवाब है। शिवाजी की जो माँ है वो जीजाबाई थी, बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, हैं चला जाए आगे कि रुकेंगे यहाँ पे, क्योंकि मुझे तो रुकने का मन कर रहा है, क्योंकि अभी तक हम लोग यार पंद्रह मिनट से ज्यादा हो गया है और हम लोग सौ नंबर पे खेल रहे हैं। थोड़ा सा यार सपोर्ट की कमी दिखाई देने लगती है दोस्तों, है ना। मैं यहाँ पर जिस तरीके से आप लोगों से सपोर्ट चाहता हूँ वो कमी दिखाई देने लगती है, तो भाई प्लीज सपोर्ट करिए। और हम लोग यार डेढ़ सौ के ऊपर अभी तक कल चले गए थे, थोड़ा सा यार फिर मुझे लगता है कि यार कुछ कमी रह गई है, है ना, कुछ कमी रह गई है। तो वो भाई हाँ थोड़ा सा टिक करके बैटिंग करना ज़्यादा जरूरी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अंडमान निकोबार के बारे में हम लोगों ने कई बार बात की। अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है। हमारा अंडमान और निकोबार के बीच में कौन सा वाटर स्टेट है? यहाँ पे पाक स्टेट है, ग्यारह डिग्री चैनल है, दस डिग्री चैनल है, या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से जनता यहाँ पर बताई बताएगी। और भाई यार प्लीज यार टिक करके बैटिंग करिए, थोड़ा सा क्वेश्चन बना लेते हैं यार, पैंतालीस मिनट निकाल लिया करो हमारे लिए। लाइव देखोगे तो हमको अच्छा लगेगा यार, फ्री में पढ़ाते हैं, है ना, इतने सारे यहाँ पे कंटेंट लेकर के आते हैं, तो भाई थोड़ा सा चलिए। तो यहाँ पर जनता ने जवाब दे, देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए। हाँ यहाँ पे जो सही जवाब होना चाहिए टेन डिग्री चैनल, जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। तो गाइस अगर नाइन डिग्री चैनल की बात करेंगे, एट डिग्री चैनल की बात करेंगे और टेन डिग्री चैनल, ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हमारा जो नाइन डिग्री चैनल है ये क्या करता है, तो ये हमारे लक्षद्वीप को मिनी कोय से अलग करता है। लक्षद्वीप को अगर मिनी कोय से अगर एग्जाम में पूछा नाइन डिग्री चैनल है। फिर लक्षद्वीप को या मिनी कोय आइलैंड, लक्षद्वीप का सबसे दक्षिणी भाग मिनी कोय है, तो लक्षद्वीप को मालदीव जो देश है उससे अलग करता है एट डिग्री चैनल, और हमारा टेन डिग्री अंडमान को निकोबार से अलग करता है। ठीक है, अंडमान और निकोबार को अलग करता है हमारा ten degree channel. Pak strait India और पाकिस्तान, इंडिया और श्रीलंका को अलग करता है, इंडिया और श्रीलंका को कौन, पाक स्ट्रेट करता है। तो ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है ना। यहाँ पर मालदीव होना चाहिए, यहाँ पर मिनिकोय आइलैंड होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन क्या आ जाता है, अस्सी परसेंट हमारा जो अर्थ का वॉल्यूम है वो किसका बना हुआ है? अभी आप लोगों को मैंने क्वेश्चन कराया हुआ था, क्रस्ट, कोर, मेंटल या इनर कोर है। सर ने क्या क्वेश्चन पूछा है कि हमारा अस्सी परसेंट जो वॉल्यूम है हमारे अर्थ का वो किसका बना हुआ है। तो आप लोगों ने पीछे देखा था और बोला था सर अच्छे से समझ में आ गया है कि हमारे अर्थ का जो मेंटल है वो अस्सी परसेंट वॉल्यूम को कर रहा है क्रिएट और मास छियासठ परसेंट को क्रिएट करता है।
ठीक है, मास छियासठ परसेंट को। यहाँ का जो मेन मटेरियल होता है वो होता है सीमा, सिलिका और मैग्नीशियम यहाँ पर पाया जाता है, सीमा यहाँ पर। जबकि कोर जो है यहाँ पर हमारे आप देखेंगे तो यहाँ पर पाया जाता है नीफे, निकिल और फेरस यहाँ पर होता है, नीफे इसको हम लोग बोलते हैं। और क्रस्ट में होता है हमारा क्या, सियाल, मतलब सिलिका और एल्यूमिनियम। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला हमारे पास आता है वियतनाम की कैपिटल, वियतनाम किसकी राजधानी है? Vietnam is the capital of which country? Cambodia की है, लाओस की है, मॉरिशस की है या नाइजीरिया की है? दोस्तों यार एक सौ पचास तक चलते हैं, जल्दी से एक सौ पचास का आंकड़ा टच कर लेते हैं। वियतनाम किसकी कैपिटल है? <laughs> तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर हम अगर कंबोडिया की बात करेंगे तो यहाँ की कैपिटल प्योमपना है, प्योमपना यहाँ की कैपिटल है। और यहाँ का एक मंदिर बहुत फेमस है जो हमारे बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ पे है? तो अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया में है, याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में आया। लाओस की कैपिटल यहाँ पर हाथियों के लिए बहुत फेमस है, the land of elephant के नाम से भी हम लोग जानते हैं लाओस को। यहाँ की कैपिटल वियतनाम है। हमारे पोर्ट लुइस जो है ये हमारे मॉरिशस की कैपिटल है, शायद सभी को मैंने बताया। नाइजीरिया की कैपिटल अबूजा है, Abuja is the capital of Nigeria. तो गाइज यहाँ पर ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से आपसे कंबोडिया, तो यहाँ पे प्योमपना थी, लाओस के ऊपर हमने यहाँ पर टिक किया हुआ है, जनता ने भी यहाँ पर बोल दिया कि सर सही जवाब है, ठीक है। तो भाई ऐसे क्वेश्चन को भी हमें उखाड़ के फेंकना है। राष्ट्रीय आयकर का अनुमान हमारे यहाँ पर किसकी संस्था, कौन सी संस्था लगा रही थी? प्लानिंग कमीशन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है या सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम लोग सी एस ओ के नाम से जानते हैं। बहुत बढ़िया, जनता यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर अगर आप यहाँ पे नेशनल इनकम की बात करेंगे तो ये हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन इसका पता लगाती है ये हमारे सी एस ओ है, जो कि हमारे एन एस एस ओ के साथ, नेशनल सिंपल सैंपल सर्वे के साथ मिल करके अब इसको हम लोग कंबाइंडली बोलते हैं एन एस ओ, ठीक है, नेशनल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन, जो हमारे राष्ट्रीय आय की गणना करती है। मैं चार नंबर की तरफ जाऊंगा और आगे बढ़ जाते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और आप वीडियो को इसी तरीके से चाहते हैं कि हमारे एस एस सी के एग्जाम्स तक इसी तरीके से mock test, current affairs, static की क्लासेस चलती रहे, तो वीडियो को लाइक करके थोड़ा सा प्रोत्साहन करते रहिए, मोटिवेट करते रहिए अपने टीचर को। गाइज यहाँ पे एक क्वेश्चन है अकाली दल के ऊपर या अकाली आंदोलन के ऊपर एक क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं। उन्नीस सौ बीस में हमारे यहाँ पर अकाली आंदोलन की शुरुआत हुई थी, हाँ, इसकी स्थापना क्यों हुई थी? यहाँ पर हमारे जो सिखिज्म है, सिख गुरुद्वारे है, उसके भ्रष्ट गुरुओं को अलग मुक्त कराना, पंजाब क्षेत्र को एक अलग प्रांत बनाना, सिख में आधुनिक आधुनिक पश्चिमी शिक्षा को उपलब्ध कराना या ईसा, ईसाई मिशनरियों को हमारे मुकाबला करना। तो गाइज क्या रीजन था ये अकाली दल को बनाने का? तो यहाँ पर जनता बोले सर क्रिएट सेपरेट प्रोविनेंस, एक अलग पंजाब प्रांत की स्थापना करना था। लेकिन गाइज यहाँ पर जो सही जवाब होगा ये ए नंबर होगा, ठीक है, ए नंबर। यहाँ पर जो हमारे यहाँ पर जो भ्रष्ट गुरु थे उनका नियंत्रण गुरु सिख गुरुद्वारे से मुक्त करा करके एक सही दृष्टिकोण में लेकर के जाना, ये अकाली आंदोलन का मुख्य लक्ष्य था। ए नंबर जितने बच्चे बोल रहे हैं उनको मैं यहाँ पे बधाई देना चाहता हूँ, बहुत बढ़िया से बोल रहे हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन है एल सुब्रमण्यम, यहाँ पे एल सुब्रमण्यम जो है ये किसके हमारे क्या करते थे?
तो बाला सुब्रमण्यम जो कि हमारे पद्म विभूषण के सम्मानित व्यक्ति थे, हमने देखा था पिछले साल उनका इंतकाल हुआ यहाँ पर, लेकिन वो नहीं है, ये एल सुब्रमण्यम। और ये क्या बजाते थे? तबला, वायलिन, सितार या बांसुरी। तो वायलिन की तरफ कई लोग जा रहे हैं, कई लोग बांसुरी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन violin is the right answer. Mohabbatein में जो शाहरुख खान बजाता था that was violin. उसका जो तार होता है वो घोड़े की पूंछ से बना होता है, शायद आप लोगों को नहीं पता, घोड़े की पूंछ का एक बाल होता है, उससे वो जो आपका इंस्ट्रूमेंट होता है उसका वो तार बना होता है। तो ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है। चलिए अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। एंथ्रासाइट कोयले का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पर है? गाइज हमने यहाँ पर देखा कोयले हमारे कितने पीट होता है, फिर उसके बाद से हमारा आता है आ, पीट, विटामिनस, लेग्नाइट, सॉरी दूसरे नंबर पे लेग्नाइट आता है, विटामिनस आता है, फिर एंथ्रेसाइट। तो ये पहले नंबर पे सबसे खराब होता है हमारा पीट, फिर उसके बाद आता है ब्राउन कोल जिसको हम लोग लेग्नाइट बोलते हैं, फिर विटामिनस आता है जो सबसे ज्यादा इंडिया में पाया जाता है, एंथ्रेसाइट सबसे बेस्ट क्वालिटी का होता है। तो गाइस सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोल का भंडार जो है वो यू एस अमेरिका ने अपने पास रखा हुआ है, मतलब इनके पास है और ये इंतजार कर रहा है कि सभी का खत्म हो तो वो अपना इस्तेमाल करे। तो peat, lignite, bituminous and anthracite best quality का कोल यू एस ए में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है ना दोस्तों, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? गाइस थोड़ा सा यार सपोर्ट करिए यार, बार बार बोलना अच्छा नहीं लग रहा है, मेरे को खुद नहीं अच्छा लग रहा है, लेकिन गाइस सपोर्ट करोगे तो हमको और अच्छा लगेगा ना। टिक के बैटिंग करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल जनजातीय सलाह, सलाहकार परिषद किन राज्यों में है? असम, मेघालय, मध्य प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। गाइस ऑब्वियस सी बात है, अगर मुझे ये क्वेश्चन बनाना होगा तो मैं वहां पर टिक करूंगा जहां पर ट्राइबल एरिया सबसे ज्यादा या ट्राइबल जनजातियों का जो जनसंख्या है वो सबसे ज्यादा होगी। अगर मैं SSc cgl में बैठा हूंगा और मेरे सामने ये क्वेश्चन आ गया होगा तो मैं इस पे गेस वर्क खेल जाऊंगा। तो गाइज यहां पर जनता बोले सर मध्य प्रदेश के ऊपर टिक कर सकते हैं, ट्राइबल्स नहीं, ट्राइबल्स का जो पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है और हमारे सेंटर में बैठा हुआ है मध्य प्रदेश, यहाँ पर मध्य प्रदेश एम पी की तरफ जाना, जहां पे जाति सलाहकार परिषद एम पी में हमको देखने को पड़ेगा। सबसे ज्यादा जो हमारे ट्राइबल पॉपुलेशन है वो मध्य प्रदेश में। साथ ही साथ हमने अभी एक रिपोर्ट में देखा था कि सबसे ज्यादा फॉरेस्ट रिजर्व यहीं पर है, लेकिन सबसे ज्यादा ग्रोइंग फॉरेस्ट रिजर्व जो है वो आंध्र प्रदेश में है। तो ये दोनों चीजें भी हमारे दिमाग में होनी चाहिए, एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Ludi is a dance form perform in which occasion? Victory जब सेलिब्रेट करते हैं, then उसके बाद से जब हमारा राज्याभिषेक होता है, या हमारा एक कोई अचीव कर लेते ऑब्जेक्टिव को, या हमारे आध्यात्मिक जब ज्ञान की प्राप्ति होती तब करते हैं। लूडी डांस कब किया जाता है? का क्वेश्चन तो बहुत खतरनाक है। चलिए जनता यहाँ पर गेस गेस करिए, कोई दिक्कत नहीं है। <laughs> चलिए यहाँ पर जनता बोलिए सर सही जवाब होना चाहिए। हमारे यहाँ पर जो लूड़ी डांस है ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में होता है, जो कि हमारे आ, बोल सकते हैं कि आ, हिमाचल प्रदेश में, तो हिमाचल प्रदेश हरियाणा में यह डांस आपको देखने को मिलता है। जब जीत का जश्न मनाते हैं तो जीत का जश्न जब होता है तो टांग उठा करके यह डांस होता है, इसको हम लोग लूड़ी डांस बोलते हैं। ये हिमाचल प्रदेश हरियाणा का डांस हमारे एरिया का एक प्रमुख हिस्सा है। अगला क्वेश्चन ये है, भारत में मीडिया को नियंत्रित करने के लिए, हमारे मीडिया को कंट्रोल करने के लिए कब कब अधिनियम बनाए गए? नाइनटीन थर्टी फाइव है, एटीन सिक्सटी फाइव है, एटीन सेवेंटी एट है या उन्नीस सौ आठ है? क्या हुआ भाई? यहां पर जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए। हमारे यहां पर मीडिया को नियंत्रित करने के लिए, हाँ क्या हुआ भाई, नंबर नहीं दिख रहा है ना इसलिए मैं बोल रहा हूँ। अट्ठारह सौ पैंतीस, सड़सठ और अठहत्तर उन्नीस सौ आठ में अधिनियम बनाए गए थे। यहां पर क्वेश्चन पूछा गया, फर्स्ट पंचायती राज सिस्टम का जो इनॉग्रेशन है दो अक्टूबर को हुआ था। दो अक्टूबर नाइनटीन फिफ्टी नाइन में इसका इनॉग्रेशन हुआ था। हमारे कहां पर? नागौर डिस्ट्रिक्ट था। इसका इनॉग्रेशन किसने किया था? नागौर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में किसने इसका इनॉग्रेशन किया था, किसने इसकी शुरुआत की थी? यहाँ पर जनता बोली है सर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो नेहरू जी के ऊपर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, नेहरू जी के ऊपर टिक करना है, नंबर हमको मिल जाएगा, ठीक है। इसीलिए इनको हम लोग बोलते हैं the father of Panchayati Raj system. Panchayati Raj system के ये फादर के रूप में जाने जाते हैं नेहरू जी। गाइज यहाँ पर एक क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश सॉरी अरुणाचल प्रदेश में लद्दाख के काराकोरा दर्रा तक जो जेपला पास है, यहां पर आप कौन सी हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस को देखेंगे? यह है Indo Tibet border police force है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, बी एस एफ है या हमारा एस एस जी है। दोस्तों दिमाग लगाइए कि हमारे अरुणाचल प्रदेश में काराकोरम दर्रे तक हमारा कौन सा आता है। तो बोलोगे सर हमारा पड़ोसी देश है जिसको आप लोग चाइना बोलते हैं या तिब्बत या का एरिया बोलते हैं, और वहां पर जो हमारी बॉर्डर पुलिस फोर्स है वह Indo Tibet border police force. एक नंबर जिन बच्चों को लग रहा है, मुझे लगता है उनका जवाब बिल्कुल सही है। गाइस कल हम लोग ग्यारह बज के जो है वो दो सौ पांच लोग थे यहाँ पे, दो सौ पांच लोग थे ग्यारह बजे, और आप लोगों ने सबने वादा किया था कि सर हम यहाँ पर आएंगे, ठीक है, लेकिन आज आपने अपने वादे से मुकर रहे हो। वो पचास लोग कहाँ पे अभी? हमें अपने पास तीन मिनट है, तीन मिनट है, देखते हैं हम लोग तीन मिनट दो सौ के आंकड़े को टच करते हैं कि नहीं। प्रधानमंत्री अगर भारत का बनना है तो मेरी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष या इनमें से कोई नहीं। भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? प्रधानमंत्री के लिए अगर हमारे देखेंगे तो लोकसभा का सदस्य बनना एक अर्हता होती है, या राज्यसभा का भी बन सकते हैं, लेकिन लोकसभा का सदस्य बनेंगे तो पच्चीस साल आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए। पच्चीस साल is right answer, मतलब आप लोग भी भारत के प्रधानमंत्री बन सकते हैं जिनकी उम्र पच्चीस साल हो चुकी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, उन्नीस सौ छियानवे में पांचवी अनुसूची में कितने राज्यों को शामिल किया गया था? पांचवी अनुसूची जो हमारे यहाँ पर जो स्पेशल राज्य हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई थी, तो यहां पर आपको बताना है कितने राज्यों को शामिल किया गया था।
बहुत बढ़िया, जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया सात, नौ, दस और तेरह में। सभी बच्चों को यहाँ पर प्रयास करना है, तभी यहाँ पर मजा आएगा। चलिए, तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सही जवाब होना चाहिए दस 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 राज्य जितने लोग बोले हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। दस राज्यों को शामिल किया गया है पांचवी अनुसूची में उन्नीस सौ छियानवे में, याद रखिएगा। तो दस is correct answer. अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा हिंदी शास्त्रीय संगीत का सबसे प्राचीन शैली है? सबसे प्राचीन शैली है जो हमारे राष्ट्रीय संगीत शैली की। भीमसेन जोशी जी इसके लिए बड़े ही प्रसिद्ध गायक थे। ध्रुपद है, ठमरी है, ठप्पा है या ख्याल है? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर सबसे प्राचीन की बात करेंगे, और जब आपने भीमसेन जोशी जी की बात कर दी है तो मैं तो यहाँ पर ध्रुपद की तरफ जाऊंगा, सबसे प्राचीन शैली है और मुझे लगता है कि यहाँ पर जनता को जवाब देना है, टप्पा नहीं, that was Dhrupad. Dhrupad सबसे प्राचीन हिंदुस्तान की शास्त्रीय शैली है, एग्जाम में पूछा गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इजी क्वेश्चन आ गया है। इनमें से किसको हम लोग बृहद गंगा या दक्षिण की गंगा बोलते हैं? कावेरी है, महानदी है, कृष्णा है या गोदावरी है? तो शायद यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते ही आपका जवाब आना चाहिए। चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर की ये हमारे भारत में बहने वाली दूसरे सबसे लंबी रिवर है। ये हमारे नासिक से निकलती है और जाकर के बंगाल की खाड़ी में मिलती है। गोदावरी is right answer, जितने लोग गोदावरी बोल रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। वर्ल्ड वाइड वेब मतलब इंटरनेट की हम लोग बात करें, किसने खोज की थी? क्या वो बिल गेट्स थे, स्टीव जॉब्स थे या लैरी एलिसन थे, टिम बर्नर्स ली थे? गाइस हम लोगों ने कल पढ़ा था कि हमारे जो बिल गेट्स उन्होंने किताब लिखी है how to how to prepare for next pandemic, हमें दूसरी महामारी से बचने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए। ये किताब बिल गेट्स की है जो कल हमने देखा था अपने करंट अफेयर्स में। लेकिन यहाँ पर पूछा वर्ल्ड वाइड वेब किसने खोजा था, तो उनका नाम है टिम बर्नर्स ली। जितने लोग बोल रहे हैं जवाब सही है। हमारे एप्पल्स के स्टीव जॉब है, माइक्रोसॉफ्ट के खोजकर्ता बिल गेट्स है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, यहां पर कौन सा ऐसा हमारा आर्टिकल है जो हमारे श्रमिकों को इतनी तो पैसे मिलने चाहिए जिससे कि वो अपने जीवन यापन को आसानी से जी सके। अड़तीस, उनतालीस, इकतालीस या तैंतालीस? जरा सोच के अच्छे से जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया, जनता ने यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया है कि living wages for the workers, ये हमारे डी पी एस पी जो कि आयरलैंड से अडॉप्ट किया गया है, ये हमारा आर्टिकल नंबर तैंतालीस में दिखाई दे रहा है। गाइज मैं उन सभी लोगों को बोलने वाला हूं रिकॉर्डेड फॉर्म में जो देख रहे हैं, आज हमारे नंबर जो हैं वो सीधे ढाई सौ से एक सौ पचपन पे आ गए हैं। ठीक है, जो आप लोगों ने वादा किया था कि नहीं सर आपने मेरे हाथ पे मारा, सर हम डेली आएंगे, वो यहाँ पर आपका वादा टूट गया। तो रिकॉर्डेड फॉर्म में देखने पे यार मेरे को मजा नहीं आता, मेरे को मोटिवेशन किक तब लगती है जब आप यहाँ के आके सपोर्ट करते हो। प्यार सपोर्ट स्टूडेंट का ही ऐसा होता है जो एक टीचर को यहाँ पर देने के लिए आ, प्रेरित करता है कि भाई पढ़ाइए इनको, कंटेंट बताइए, अच्छे से इनको सिखाइए। तो वो प्रेरणा आप हमारे लिए हैं, तभी हम आपको प्रेरित कर पाते हैं, है ना। क्योंकि कच्चा बादाम वाला जो वीडियो है वो तो मिलियन व्यूज में जाता है, मेरे को उससे नहीं मतलब है। आप यहाँ के लाइव पढ़ते हैं ना तो मुझे मजा आता है। तुम में से तो किसी ने नहीं कच्चा बादाम वाले रील पर डांस वांस किया हुआ है। यहाँ पर तैंतालीस नंबर जितने लोग बोले यहाँ पर जवाब बिल्कुल सही है। हमारा जो चर्चा का विषय बना हुआ है वो है आर्टिकल नंबर चौवालीस, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बताता है, ये भी हमारे डी पी एस पी का हिस्सा है। आर्टिकल नंबर पैंतीस से लेकर के हमारे <laughs> इक्यावन तक में ये सब राज्यों के नीति निर्देशक तत्व बताते हैं आर्टिकल नंबर फोर में।
भारत में सबसे ज्यादा डेंस आबादी वाला राज्य क्या आप किसको देखेंगे? केरला है, बिहार है, वेस्ट बंगाल है या यूपी है? सबसे ज्यादा डेंस आबादी वाला राज्य है, यहां पर हर एक किलोमीटर में ग्यारह सौ छह लोग रहते हैं। अभी आपको जवाब देना है कौन सा राज्य होना चाहिए। तो गाइज अगर हम यहां पर देखेंगे, अभी हमने एक डेंसिटी की रिपोर्ट देखी थी जिसमें सबसे ज्यादा डेंस शहर हमारा मुंबई घोषित किया गया था और पूरे वर्ल्ड में इस्तांबुल टर्की का। लेकिन हमारे अगर स्टेट की बात करेंगे तो मैं तो यहां पर बिहार के ऊपर टिक करूंगा और यूनियन टेरिटरी में दिल्ली के ऊपर टिक करूंगा। तो बिहार is right answer, जितने बिहार बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। भारत की पहली डी जी पी महिला कौन थी? गाइस यहाँ पे कंचन चौधरी भट्टाचार्य हैं, किरण बेदी हैं, हरिता कौर दयाल है, या आपको कुछ और लग रहा है वो भी बता सकते हैं। सर ने क्वेश्चन पूछा डी जी पी महिला पुलिस निदेशक की बात कर रहे हैं, सोच करके अच्छे से जवाब देना है। तो यहां पर बहुत सारे लोगों को किरण बेदी लग रहा होगा। किरण बेदी हमारे देश की पहली महिला I P S थी बाबू। डी जी पी मैंने पूछा है और आप लोगों ने गलत कर दिया है। कंचन चौधरी भट्टाचार्य यहां पर सही जवाब होगा बेटा। क्वेश्चन को बहुत ध्यान से देखना है। गाइस हमारे देश की पहली डी जी पी महिला हमारी कौन है? कंचन चौधरी भट्टाचार्य। लेकिन करंट अफेयर्स में क्वेश्चन है हमारे गुड़गांव की पहली कौन सी है? तो कला रामचंद्रन जो है वो हमारे गुड़गांव की पहली डी जी पी महिला बनी है, जो कि अभी मैंने परसों के करंट अफेयर्स में आपको पढ़ाया है। तो एक एक चीज पे बहुत ध्यान से अच्छे से हमको देख करके क्वेश्चन करना है। महारानी विक्टोरिया के राज की उद्घोषणा भारत में कब हुई थी? Proclamation of Queen Victoria in Indian nation took place in forty seven, fifty seven, eighty है या वो भी एटीन फिफ्टी एट है। तो जनता ने यहां पर बात बताई है sir government of India act, शायद हम सभी को याद है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जब भारत ने विद्रोह किया था सत्तावन में, अंग्रेजों ने अठारह सौ अट्ठावन में यह एक्ट लेकर के आए थे और इसी को हम लोग किसकी, रानी की उद्घोषणा के नाम से जानते हैं। बहुत बढ़िया बच्चों, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्रिकेट खेल की शुरुआत कब हुई थी? आई सी सी का हेडक्वार्टर दुबई में सभी को पता है, लेकिन किसने इसकी शुरुआत की थी और उन्नीस सौ नौ में इसका हेडक्वार्टर बनाया था? उन्नीस सौ नौ में इसका हेडक्वार्टर बनाया था किसने? जनता बोली है सर हमने लगान मूवी देखी है और वहां पे शौकीन थे हमारे इंग्लैंड, और दो हज़ार उन्नीस का वर्ल्ड कप भी इंग्लैंड ने ही जीता है, याद रखिएगा। तो यहां पर सही जवाब हो जाएगा इंग्लैंड। उन्नीस सौ नौ में इन्होंने क्रिकेट इसकी स्थापना की थी, ये भी हमारे लिए। इसका हेडक्वार्टर आई सी सी का दुबई में है। अगले क्वेश्चन की तरफ बच्चों बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पे हमारे पास है, the headquarter of Nation Council of Teacher Education is located in Bhubaneswar, New Delhi, Bhopal या राजस्थान। क्या होना चाहिए दोस्तों इसका सही उत्तर? तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक शिक्षक परिषद का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जनता को पिक करना है। बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर जनता खेल रही है और मुझे लगता है कि ये नंबर यहाँ पर बच्चों को मिलने वाला है जब वो नई दिल्ली बोलेंगे। तो नई दिल्ली बोलने वाले मुस्कुरा भी रहे हैं क्योंकि उनका जवाब बिल्कुल सही है। यहीं पे इसका हेडक्वार्टर है। दिल्ली में तो वैसे बहुत सारे हेडक्वार्टर है, जैसे नेशनल मेट्रोलॉजिकल का है, डी आर डी ओ का है, है ना। तो ये सब हेडक्वार्टर हमको दिल्ली में देखने को मिलेंगे। इनमें से कौन सा सबसे ऊंचा डैम है? बच्चों ये ईजी क्वेश्चन है, मैं तो इसको एकदम महा इजी क्वेश्चन के तौर पे लूंगा, टेहरी है, हीराकुंड है या भाखड़ा नांगल। गाइस सबसे जब भी सबसे ऊंचे की बात की जाएगी, सबसे ऊंचे की बात की जाएगी तो मैं दो सौ इकसठ की मीटर की ऊंचाई पर स्थित हमारा डैम जो कि भागीरथी रिवर के ऊपर बना हुआ है, मैं तो टेहरी डैम की तरफ जाऊंगा उत्तराखंड में। तो उत्तराखंड वाले जितने भी लोग हैं उनको सभी को मैं बधाई देना चाहता हूं, जवाब उनका सही है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है पहला डिजिटल पंचायत वार्ड, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके सामने आ चुका है। पहला डिजिटल पंचायत वार्ड कहाँ पे? केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान या गुजरात में? <laughs> तो पहला डिजिटल पंचायत वार्ड अगर हम लोग देखेंगे बच्चों तो ये हमारे केरल में देखने को मिलेगा। केरल हमारे देश का सबसे लिटरेट गांव है और हमने यहाँ पर भी देखा था जो केरल स्टार्टअप प्रोग्राम है, आज ही मैंने आपको बताया केरल स्टार्टअप प्रोग्राम, इसने टाई अप किया है गूगल के साथ। तो ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। करंट अफेयर्स पे जरूर निगाहें बना करके रखिएगा। ये आज की न्यूज है जो मैं आपके सामने यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूं। तो कोट्टायम हमारा जो है ये पहला डिजिटल पंचायत है जो कि हमारे आ, बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे जनता ने दिया है। अगला क्वेश्चन है जो एक्चुअल अमाउंट ऑफ वाटर हमारे जो एटमॉस्फेयर में होती है उसको आप क्या बोलेंगे? रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है या कंडेंसेशन आप उसको बोलेंगे। सर ने क्वेश्चन क्या पूछा जरा एक बार देख लेते हैं। Actual water vapour in our atmosphere. तो गाइज क्वेश्चन तो हमारे सामने ऑप्शन तो बड़े ही खतरनाक टाइप के दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो सही जवाब होगा मैं फिर से एक बार बता देता हूं, ये होगा हमारा एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, जो एक्चुअल अमाउंट ऑफ वाटर है इन विथ रिस्पेक्ट टू हमारे एटमॉस्फेयर। सही जवाब है हमारा ऑप्शन नंबर टू। गाइज हमारे जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी होता है ये कंपेयर होता है हमारे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी और उस समय की ह्यूमिडिटी में, और इसको मेजर करने के लिए इंस्ट्रूमेंट का नाम है हमारा क्या? हाइग्रोमीटर। क्या नाम है? हाइग्रोमीटर। ये एग्जाम में याद रखिएगा, हाइग्रोमीटर से हम लोग रिलेटिव डेंसिटी को, ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं। सॉरी। मध्य प्रदेश के किस जिले में अफीम की खेती होती है? मंदसौर है, शिवपुरी है, सागर है या रायसेन है? सर ने क्वेश्चन क्या पूछा है, मध्य प्रदेश के कौन से जिले में अफीम की खेती होती है? दोस्तों आप लोगों ने वादा किया था कि सर हम डेली आएंगे और आपके साथ अपने दोस्तों को भी जोड़ेंगे, ठीक है, जिससे कि आपको और मोटिवेशन मिले और आप हमारे लिए बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन लेकर के आए। तो भैया ये वादा किया था आप लोगों ने, मेरा काम है सिर्फ याद दिलाना, मैं कुछ बोल नहीं रहा हूँ, सिर्फ याद दिला रहा हूँ। तो गाइस मध्य प्रदेश जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा फॉरेस्ट रिजर्व है, अभी रिपोर्ट में हमने देखा था, और यहाँ पर अफीम की खेती होती है मंदसौर जिले में। गाइस ये वही जिला है जहां से हमारी जो है चंबल नदी का उद्गम होता है। चंबल नदी यहां से निकलती है और फिर हमारे राजस्थान में जाकर के यमुना नदी में इटावा में जाकर के मिल जाती है। समझ रहे हो कि नहीं? तो ये मंदसौर है, याद रखिएगा। आगे चलते अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आर टी आई कानून में इनमें से किस पूर्व कानून की जगह पे ली है? आर टी आई के बारे में राइट टू आप लोग इंफॉर्मेशन जानते हो, आप लोग किसी भी चीज को बारे में जान सकते हो, लेकिन मोदी जी ने वहां पर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगा दिए हैं, शायद आप लोगों को उसके बारे में पता नहीं है। लेकिन पहले इसको हम लोग क्या बोलते थे?
तो गाइज यहाँ पर अगर देखेंगे तो हमारा जहाँ पर जब आर टी आई आया, हमारे आ, बोल सकते हैं यू पी ए गवर्नमेंट की एक उपलब्धि बोल सकते हैं इसको, है ना, कांग्रेस गवर्नमेंट जो पिछली थी तो वो इस को लेकर के आई थी। इसको पहले हम लोग बोलते थे फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट दो हज़ार दो, जो अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट के शासनकाल में आया। इसको राइट टू इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर दिया गया हमारे यू पी ए गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन क्या है, इनमें से हमारा highest peace time gallantry award क्या, मतलब युद्ध की हमारा सिचुएशन नहीं है और उस समय जब हमारे सैनिकों को जो सम्मान दिया जाता है वो कौन सा है सर्वोच्च? महावीर चक्र है, परमवीर चक्र है, कीर्ति चक्र है या अशोक चक्र है? जनता जवाब देगी। और यहाँ पे मैं आप लोगों को एक आंकड़ा दे देता हूँ, ये देखिए नए बच्चे जितने हैं ना वही इस आंकड़े को टच कर सकते हैं, है ना। दो सौ बीस का ये आंकड़ा है जिसको हमको अभी टच करना है, नए बच्चों की मदद से हो पाएगा। यहाँ पे सही जवाब है अशोक चक्र। अशोक चक्र यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं सर आज ठोक नहीं रहे हैं <laughs> अशोक चक्र के ऊपर ठोक के आगे बढ़ जाना है। कवई जो द्वीप है, शायद आप लोगों ने इसका नाम सुना होगा, कवई आइलैंड जो है ये हमारे कहां पर देखने को मिलेगा? कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या तेलंगाना? तो यहां पर हो गया हमारे लिए एक काफी ही खतरनाक सा क्वेश्चन। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर जवाब देने वाले। क्या आपने कवई आइलैंड के बारे में सुना? चलिए, तो कवई बीच या कवई आइलैंड लोग घूमने के लिए जाते हैं और बहुत सारे लोगों ने इसको देखा भी होगा कि हमारे यहाँ पर कवई आइलैंड जो है ये पयानपुर हमारा केरला में एक जगह पड़ती है, कवई बीच, कवई आइलैंड, वहाँ पे रिसोर्ट बड़े फेमस हैं, टूरिज्म के लिए बड़ा फेमस है। ये हमारे केरल में देखने को मिलेगा। बहुत ही बढ़िया जगह है, अगर कभी जाने का मन मौका मिले तो आप वहाँ पर जा करके घूम के आइएगा। मैं भी कभी नहीं गया हूँ यार, है ना। सिलेक्शन वलेक्शन हो जाए ना तो पहले ज्वाइनिंग के पहले खूब इंजॉय करने का, क्योंकि भाई नौकरी लगने के बाद इंजॉयमेंट थोड़ा सा कम हो जाता है। खूब इंजॉय चिल करके घूम के आने का। केरला है ना, मालदीव भी घूम के आ सकते हो, बड़ा सस्ती जगह है, कोई ज्यादा महंगी नहीं है। बांग्लादेश में गंगा किस नाम से जानी जाती है? अगर बांग्लादेश की बात करें तो गंगा किस नाम से जानी जाती है दोस्तों? क्या है भाई, हम यहाँ पे सोच रहे थे कि टू वन एटी टू जो लिखा वहां पर टू एटी टू या थ्री एटी टू लिखा होगा अभी यहाँ पे, और आज जो है वो हम लोग वन एटी टू पर अभी है, ठीक है। और ये जो रिकॉर्डर फॉर्म में बच्चे देख रहे हैं ना, ये उनकी वजह से है, और जहां पे टिक के बैटिंग नहीं कर रहे उनकी वजह से है, समझ रहे हो कि नहीं? तो गाइज हमने देखा यहाँ पर गंगा का जो उद्गम है ये दो जलधाराओं से होता है, एक भागीरथी जो कि हमारे गंगोत्री से निकलती है और बद्रीनाथ से निकलने वाली अलकनंदा। ये कौन सी है? ये भागीरथी है और ये अलकनंदा। ए प्लस बी, इसको हम लोग बोलते हैं देवप्रयाग। ये क्या है बेटा? देवप्रयाग है। और अब ये गंगा नदी है, ये हमारे उत्तराखंड से होते हुए उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल में वापस से दो भागों में टूट जाती है। एक को बोलते हैं हम लोग हुगली नदी जो कि हमारे वेस्ट बंगाल में बहती है, और दूसरी को हम लोग बोलते हैं पद्मा रिवर जो कि हमारे बांग्लादेश में जाती है।
ठीक है गाइज, अगर हम लोग गंगा की अगर लंबाई देखेंगे तो पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की ये लंबी हमारे हिंदुस्तान में है, है ना। और अगर आप इसको भी, पद्मा को भी कंसीडर कर लेंगे तो लगभग सत्ताईस सौ किलोमीटर से भी ज्यादा लंबी हो जाती है हमारी माँ गंगा। तो गाइज इस तरीके से यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा पद्मा रिवर। यहाँ पे जितने बच्चों को समझ में आ रहा है, जनता यहाँ पे बना के आने वाली है, जरा यहाँ पे जय हिंद लिख देंगे, है ना। और रिकॉर्डेड वाले बच्चों, आज मैं तुम लोगों से बहुत नाराज हूँ, समझ रहे हो कि नहीं, बहुत नाराज हूँ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय मीठा जल जीव पालन संस्थान C I S C I F A Central Institute of Fresh Water Aquaculture is establish in which state? West Bengal, Odisha, Karnataka या केरला? क्या होना चाहिए जनता? तो यहां पर जनता बोलिए सर, अगर आप हमारे जितने भी नेशनल हेडक्वार्टर्स देखेंगे एक बार उसके ऊपर आपको याद करना पड़ेगा, ये हमारे रेंडमली पूछे जा रहे हैं। तो यहाँ पे सही जवाब है ये आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा। जितने लोग यहाँ पर उड़ीसा बोल रहे हैं वही सिर्फ बच्चे यहाँ पर नंबर पाने के हकदार है। तो उड़ीसा is right answer, जिन्होंने उड़ीसा बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। हिंडन जो है ये किसकी सहायक नदी है? हिंडन नदी हमारे, अगर आप जैसे ही दिल्ली से आगे गाजियाबाद के पास जाएंगे तो एक रिवर दिखाई देती है जिसको हम लोग हिंडन नदी बोलते हैं। और इसी के इसी किनारे हमारे इंडस वैली सिविलाइजेशन का, का एक पाई गई थी साइट मेरठ में, क्या नाम था उसका यार, मेरठ में हमको ये साइट देखने को मिली थी, आलमगीरपुर, आलमगीरपुर हमको यहाँ पर देखने को मिली थी। तो गाइज ये हमारा सबसे ईस्टर्न पॉइंट है हमारे इंडस वैली सिविलाइजेशन का। ये हमारे किसकी सहायक नदी है? गंगा, सॉरी यमुना की सहायक नदी है हिंडन नदी, जो जाकर के हमारी मिल जाती है यमुना में। तो ये हमारे दिल्ली के पास में ये नदी आपकी बहती है। गाजियाबाद, आपको गाजियाबाद जो है इसके बाद किनारे देखने मिलेगा, गाजियाबाद इसके किनारे देखने मिलेगा। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन बना लेते हैं। तिस्ता नदी का जो उद्गम है, तिस्ता नदी आपको कहाँ से उगती हुई, मतलब कहाँ से दिखाई देगी आती हुई? तो ये हमारी है सियाचिन ग्लेशियर है, जेमू गोड है, या हिस्पर ग्लेशियर है, या माउंट एवरेस्ट है। तिस्ता नदी का उद्गम क्या है? हिंडन फॉर यमुना। तो गाइज यहाँ पर अगर देखेंगे तो हमारी जो तिस्ता रिवर है ये हमारे सिक्किम के रास्ते से हमारी असम में आती है और असम में जाकर के ये ब्रह्मपुत्रा रिवर में मिल जाती है। मतलब ब्रह्मपुत्रा रिवर की ये सहायक नदी है जो कि जेमू ग्लेशियर से निकलती है। जेमू ग्लेशियर से होते हुए ये सिक्किम के रास्ते से कहां पर आती है? सिक्किम है। सिक्किम के रास्ते से ये हमारी असम में आती है और असम में आकर के ये हमारे ब्रह्मपुत्रा रिवर में मिल जाती है। ये क्या बेटा? ब्रह्मपुत्रा रिवर है, ठीक है ना भाई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान राज्यों के विषय पर अध्यादेश जारी करते हैं, तो आपको बताना है कि वो कौन सा आर्टिकल है जो ऑर्डिनेंस इशू करने का उनको पावर देता है। ऑर्डिनेंस अध्यादेश इशू करने का पावर कहां से, कौन सा आर्टिकल उनको देता है? जवाब देना आप सभी लोगों को। एक सौ तेईस है, एक सौ बीस है, एक सौ इक्कीस है या एक सौ छब्बीस है। <clears throat> बिल्कुल ऑर्डिनेंस का पावर वन टू का थ्री, वन टू थ्री आप यहाँ पे टिक करना है। इसका जो हमारा टेन्योर होता है वो छह महीने होता है, सिक्स मंथ होता है, क्योंकि दो पार्लियामेंट की मीटिंग के बीच में गैप इतना ही होता है। जैसे मीटिंग स्टार्ट होगी छह हफ्ते के अंदर अंदर ये कानून बन जाना चाहिए, ये भी हमको याद रखना है। जबकि राज्यपाल की बात करेंगे तो टू वन का थ्री आ जाएगा, टू वन का थ्री गवर्नर के लिए होता है, राज्यों के गवर्नर के लिए। यहाँ पे अगला क्वेश्चन बताना है कि स्वतंत्र रूप से खड़े हुए, मतलब बिना डरे खड़े हुए, बिना किसी पार्टी के सपोर्ट से और राष्ट्रपति बन गए थे। ये नीलम संजीव रेड्डी हैं, वीवी गिरी हैं, के आर नारायणन है या ए पी जे अब्दुल कलाम है। तो बड़ा कंफ्यूजन आता है यहां पर, निर्विरोध और हमारे स्वतंत्र उम्मीदवार दोनों में बड़ा कंफ्यूजन है। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पे खड़े हुए और सबसे ज्यादा जिनको स्ट्रगल करना पड़ा था, एट बार इनकी विंडी विंडो जो है वो हमारी क्या होती चेक की गई थी, वो थे वीवी गिरी साहब। तो वीवी गिरी के ऊपर हमको टिक करना है, हाँ V V Giri is right answer. और हमसे पूछेगा जो हमारे निर्विरोध चुने गए थे वो नीलम संजीव रेड्डी थे, तो इस क्वेश्चन का जवाब वीवी गिरी है। रेड्डी साहब यहाँ पे निर्विरोध, उनके विपक्ष में कोई खड़ा ही नहीं हुआ था। तो दोनों में बहुत ज्यादा हमारे आ, अंतर है, दोनों को अच्छे से समझ के करना है। हमारे देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे ए पी जे अब्दुल कलाम और हमारे देश के पहले दलित राष्ट्रपति थे के आर नारायणन। हमसे अगर पूछा जाएगा कि हमारे देश के पहले दलित राष्ट्रपति का नाम बताइए तो के आर नारायणन की तरफ आपको टिक करना है। अगला क्वेश्चन है, सोलह महाजनपदों में से एक अंग पर कब्जा करने के लिए मगध साम्राज्य में शामिल किया था। किसने अंग जनपद के ऊपर हमला किया और उसको अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया था? बिंबिसार है, उदास उदाइन है, अजातशत्रु है या सिकंदर है, क्या लगता है? तो अंग जनपद जो बिहार का हिस्सा है, जिसकी कैपिटल चंपा हुआ करती थी, जिसके ऊपर इन्होंने अटैक किया और इसको अपने में शामिल कर लिया था, वो कौन थे? तो यहाँ पर बिंबिसार की तरफ कई लोग जा रहे हैं, कई लोग अजातशत्रु जा रहे हैं, मतलब दो में ही कंफ्यूजन लग रहा है। यहाँ पे सही जवाब है हमारे बिंबिसार। बिंबिसार ने अंग महाजनपद के ऊपर कब्जा किया था। याद रखिएगा हमारा जो वैशाली महाजनपद है, जिसको आप वज्जी महाजनपद बोलते हो, उसके ऊपर अजातशत्रु ने कब्जा किया था। काशी महाजनपद के ऊपर अजातशत्रु ने कब्जा किया था। दोनों को आपको अच्छे से देखना पड़ेगा। वज्जी जनपद के ऊपर अजातशत्रु, अंग जनपद के ऊपर बिंबिसार। शिक्षक दिवस, भारत में शिक्षक दिवस कब होता है? I hope so ये तो मतलब बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया। चौदह नवंबर, तीस जनवरी है हमारा, पांच सितंबर है या दस अक्टूबर है, तो मैं तो इस क्वेश्चन पे नहीं रुकूंगा। पांच सितंबर is right answer. सभी को पता है हमारे सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी का जन्म दिवस होता है। मुगल एम्परर जिन्होंने डांसिंग और म्यूजिक के पूरी तरह से बैन लगाया था, बाबर है, हुमायूं है, औरंगजेब है या जहांगीर है? सर ने क्वेश्चन पूछा है जिन्होंने पूरी तरीके से रोक लगा दी थी हमारे म्यूजिक और संगीत के ऊपर। <clears throat> जनता ने यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया कि सर सही उत्तर होना चाहिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही उत्तर होना चाहिए औरंगजेब। इन्होंने यहाँ पर रोक लगा दी थी। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में एंग्लो इंडियंस जो है, जिनको आ, आ, हमारे अमेंडमेंट नंबर एक सौ चार के तहत खत्म कर दिया गया है, वो कितने थे? दो, तीन, ग्यारह या बारह? तो एंग्लो इंडियंस की बात सर पूछ रहे हैं, जो हमारे एक सौ चारवें वन जीरो फोर अमेंडमेंट के तहत इसकी जो है उनका काम तमाम कर दिया गया है।
तो यहाँ पे जनता बोल रही है सर सही जवाब होना चाहिए, दो एंग्लो इंडियंस थे लोकसभा में, अब उनको भी हमारे हटा दिया गया। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर first state to fix maximum education qualification for a cooperative body. यहाँ पर आठवीं पास आपका होना जरूरी है अगर आप किसी भी सहकारी संस्था में चुनाव लड़ना चाहते हैं। वो कौन सा राज्य है? राजस्थान, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटक। मुझे लगता है कि अच्छी पहल है कि हमारे एजुकेशन को भी धीरे धीरे गवर्नमेंट में लेके आना चाहिए कि हमारे कम से कम यार ग्रेजुएट लेवल और अच्छी एजुकेशन के साथ ही एक प्रतियोगिता होनी चाहिए, फिर नेताओं को भेजना चाहिए। ये भेड़ बकरियों की तरीके जो इकट्ठा होते चले जा रहे हैं, हम भी नेता बनेंगे, हम भी नेता बनेंगे, उनको थोड़ा सा छटनी होनी चाहिए। राजस्थान यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है, राजस्थान is right answer. आठवीं पास इन्होंने किया है। विश्व जल दिवस अगर आज हम लोग देखेंगे तो वर्ल्ड स्काउट डे है और हमारा इक्कीस तारीख को क्या था, इक्कीस फरवरी को था हमारा world international mother language day. तो जल दिवस कब होता है? पांच मार्च, बाईस मार्च, पंद्रह मार्च या बाईस मार्च। तो यहां पर जनता बोलेगी सर अगर आप अर्थ डे पूछेंगे तो बाईस अप्रैल को होता है। अर्थ डे कब होता है? बाईस अप्रैल को होता है, यहां पर याद रखना है। लेकिन यहां पर जल दिवस वाटर डे पूछा गया है तो बाईस मार्च के ऊपर टिक करते हैं, रुकते नहीं है, आगे बढ़ते। अगला क्वेश्चन है, किस सदी को मानवाधिकार की सदी के रूप में माना जाता है? सेंचुरी ऑफ ह्यूमन राइट्स कौन है? नाइनटीन है, ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन है या इनमें से कोई नहीं? हमेशा सौ साल की सदी होती है और सदी एक पीछे चलती है, ठीक है ना। तो हमारी जो अभी सदी चल रही है वो है हमारी इक्कीसवीं शताब्दी और हमारी जो मानवाधिकार की सदी थी वो थी बीसवीं शताब्दी, है ना। जो उन्नीस सौ वाला जो था, उन्नीस सौ एक से लेकर के उन्नीस सौ निन्यानवे तक, ये हमारी बीसवीं सदी थी जिसको हम लोग मानवाधिकारी सदी के रूप में जानते हैं। दो दो विश्व युद्ध हुए और यहाँ पर जनता को यह बताया गया कि मानवता से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है। चलिए आगे चलते, विश्व का सबसे बड़ा आबाद द्वीप कौन सा है? मतलब in hand inhabited river Rhine island कौन सा है? मजूली है, दोआब है, उमानंद है या मार्जो है? तो गाइज शायद हम लोग इसके ऊपर डिस्कस भी कर चुके हैं। ये हमारे ब्रह्मपुत्रा नदी के ऊपर बना हुआ मजूली आइलैंड है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इनमें से किस राज्य का हमारा संबंधित है? Great Indian bustard Rajasthan, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh या यू पी से संबंधित है। तो गाइज सभी को पता होगा ये हमारे एक बहुत बड़ा सा पक्षी होता है जो कि हमारे थार के मरुस्थल में पाया जाता है, इसको हम लोग ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से जानते हैं। तो राजस्थान यहाँ पर जितने लोग बोले उन बच्चों को यहाँ पर नंबर मिलना चाहिए। आगे चलते अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता, मतलब उनकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए अगर उनको सदस्य बनना है। दो सौ तैंतालीस है, दो सौ तैंतालीस एफ है, जी है या एच है। तो दोस्तों हमने देखा था कि हमारे अमेंडमेंट नंबर कौन सा, तिहत्तर में हमारे शेड्यूल नंबर शेड्यूल नंबर ग्यारह को ऐड किया गया, पार्ट नंबर नाइन को में शेड्यूल नंबर ग्यारह को दो सौ तैंतालीस से लेकर के दो सौ तैंतालीस ए से लेकर के दो सौ तैंतालीस ओ तक हम यहाँ पे पंचायत राज के बारे में पढ़ेंगे। सर ने यहाँ पर पूछा कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। लोग ई की तरफ जा रहे हैं, कई लोग जी की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो ई यहाँ पर जितने लोग बोले हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। हमारा एफ जो है ये डिस्क्वालिफिकेशन की बात करता है। जी जो है यहाँ पर कितने सब्जेक्ट हैं, कितने सब्जेक्ट हैं, उनतीस सब्जेक्ट है। इनको फिनेंस, पैसा कहां से आएगा पंचायत राज को, ये एच बताता है, एच और आई।
ठीक है, चलिए आगे तब चलते हैं भैया, आगे अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पचास परसेंट से अधिक संचित कोयला कहां पर आपको देखने को मिलेगा? मतलब पचास प्रतिशत से अधिक कोयला कहां पर है? U S A, Russia, China, China India Russia है, इंडिया रसिया यू एस ए है, या चाइना इंडिया एंड यू एस ए? क्या होना चाहिए यहाँ पे सही जवाब? दोस्तों रोज साढ़े दस बजे क्लास होती है और यहाँ पे हम चाहते हैं अप्रैल तक इस क्लास का समागम होता रहे, लेकिन समागम तभी होगा जब आप लोग पूरे सहयोग, पूरे उत्साह और जोश के साथ इस क्लास में पार्टिसिपेट करेंगे। लाइव आने की कोशिश करिए जिससे कि हम इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से यहाँ पे बना सके, सीख सकें। तो गाइज यहाँ पे जो सबसे सही जवाब है यू एस, चाइना और रसिया, ये हमारी महाशक्तियाँ हैं, इनके पास ही सारे नेचुरल रिसोर्सेज इन्होंने दबा के रखे हुए हैं। सही जवाब है एक नंबर। यहाँ पे आपको बताना है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एकमात्र सत्र जिसकी अध्यक्षता ने गांधी जी ने की थी वो कौन सा था? कराची है, नागपुर है, बेलगाम है या हैदराबाद है? तो यहाँ पर हाँ बिल्कुल आपका गोजो का सपोर्ट बिल्कुल दिख रहा है। यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का दिख रहा है जो यहाँ पर रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं या जो वीडियो को पूरा नहीं देखते, मैं उनके लिए बातें बोल रहा हूँ। आप लोग तो यार श्रेष्ठ हो एकदम। बेलगांव उन्नीस सौ चौबीस की बात करें, नाइनटीन ट्वेंटी फोर की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर उदयपुर की जो जावार की खाने हैं ये किस लिए फेमस हैं? हमारे हमारे जो है वो राजस्थान में दो खदानें बहुत फेमस है, एक जवार की खदानें और एक है खेतड़ी की खदानें। खेतड़ी की खदानें हमारे कॉपर माइनिंग के लिए बड़ी फेमस है, कॉपर वहां पे बहुत निकलता है। लेकिन जवार जो उदयपुर में आपको देखने को मिलेगा यह जिंक के लिए बड़ा फेमस है। जिंक के लिए जवार की खदानें। उदयपुर को हम लोग बोलते हैं क्या? The city of lake, हमारे झीलों का शहर है उदयपुर। अढ़ाई दिन का झोपड़ा शायद हमारे आमेर में आपको देखने को मिलेगा। अजमेर में ये एक मस्जिद है जो अलाउद्दीन खिलजी ने नहीं, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई थी। ऐबक ने इस मस्जिद को बनवाया था। तो ऐबक का शासनकाल शायद आप लोगों को मैंने कई बार पढ़ाया हुआ है। तो ऐबक हमारे हिंदुस्तान की राजगद्दी पर बैठा था बारह सौ छह में और बारह सौ दस में इनका इंतकाल हो गया था। मतलब ये घोड़े से गिर करके मृत्यु हो गई थी। तो मैं भैया इनको हटा दूंगा, इनको हटा दूंगा, इनको हटा दूंगा, मैं यहाँ पर जा करके नंबर लेके आ जाऊंगा। तो जब हमारे यहाँ पर उन्होंने हराया था, किसको किसको हराया था? जब उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को हराया, उसी साल में अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवा करके अजमेर के ऊपर उन्होंने अपनी हुकूमत को साबित कर दिया था। यहाँ पे सही जवाब है दो नंबर। अगला क्वेश्चन क्या है? भारत के संविधान में सबसे ज्यादा प्रभाव किसका आप देखेंगे? यू एस का, रसिया का, यू के का या नाइनटीन थर्टी फाइव एक्ट का? तो जनता ने बोला कि सर ये आपने कई बार बताया हुआ है कि सबसे ज्यादा जो प्रभावित किया है, चाहे वो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम हो, जुडिशरी सिस्टम हो या लेजिस्लेचर सिस्टम हो, वो हमारे नाइनटीन थर्टी फाइव का एक्ट ही है। यहाँ पे आगे बढ़ जाते हैं। ममलूक वंश का हमारे संस्थापक कौन थे? ममलूक का मतलब होता है the child from free parents, जो ऐसा ऐसा गुलाम है जिसके माता पिता ने उसको बेच दिया है, इसको हम लोग ममलूक वंश बोलते हैं। कौन थे इसके फाउंडर? ऐबक है, इल्तुतमिश है, बलबन है या गोरी है? तो गाइस सभी को पता होगा कि हमारे जो मोहम्मद गौरी हैं वो ऐबक को खरीद के लाए थे उसके माता पिता से और यहाँ का गुलाम बना करके राजा बना दिया था। तो ऐबक के ऊपर टिक करना है। आगे बढ़ जाते हैं। ऐबक ने खरीदा, ऐबक को खरीदा था गोरी ने। तो ममलूक का मतलब होता है क्या? एक ऐसा बच्चा जिसके माता पिता ने उसको बेच दिया है, the slave slave from free parents. ठीक है। दूसरे नंबर पे गुलाम वंश में आता है इल्बरी वंश, जिसके राजा थे इल्तुतमिश।
इनमें से दो जल निकाय को स्वेज नगर स्वेज नहर जोड़ती है, उसका नाम बताना है। मतलब दो निकाय हैं, दो हमारे वाटर बॉडीज है जिसके बीच में स्वेज नहर बह रही है, क्या नाम है उसका? मेडिटेरेनियन सी ब्लैक सी है, मेडिटेरेनियन सी रेड सी है, पैसिफिक ओशियन है, अटलांटिक ओशियन है, या Black Sea and Red Sea है। तो गाइस सभी को पता है कि तीन महाद्वीपों से जो घिरा हुआ है उसको भूमध्य सागर बोलते हैं। ये ऐसा सागर है जो तीन महाद्वीप अफ्रीका, यूरोप और एशिया से घिरा घिरा हुआ है और हमारे किसको, रेड सी को, मतलब लाल सागर को जोड़ता है। B number is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बैरल जो है ये हमारे किसका अयस्क है? बैरल किसका अयस्क है? ये हमारे निकल का है, बेरिलियम का है, लेड का है या टीन का है? मुझे मालूम है तुम लोग क्या बोलने वाले हो। बैरल जो है ये किसका हमारा ओर है? जनता यहाँ पे बताना शुरू कर दिया है कि सर बैरल जो है ये हमारे निकल का ओर है। कई लोगों को लग रहा है, कई लोगों को बेरिलियम का ओर लग रहा है, लेकिन यहाँ पे जो सही जवाब है वो है क्या? <clears throat> यहाँ पे जनता बोली है सर सही जवाब होना चाहिए बेरिलियम, बेरिलियम, बेरिलियम। तो बेरिलियम एल्यूमिनियम होता है, beryllium plus aluminium is known as beryllium. तो बेरिलियम प्लस एल्यूमिनियम, तो इसमें कुछ भाग एल्यूमिनियम होता है, कुछ भाग हमारा क्या होता है, बेरिलियम होता है। तो यहाँ पर हमारा बेरिलियम is right answer. तो हरियाणा के किस जिले में शिवालिक की पर्वत श्रृंखलाएं आपको देखने मिलेंगी? शिवालिक की जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं जो हमारे हरियाणा के जो शिमला वाला हिस्सा होगा वहां से कनेक्टेड होंगे। जरा सोच के बताइए, हरियाणा से आप उसको किस एरिया में देखेंगे? साउथ वेस्ट है, साउथ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट है या नॉर्थ ईस्ट है? जरा जल्दी जल्दी से जनता बताएगी। हाँ बिल्कुल बढ़िया, जनता ने यहाँ पे बताना शुरू कर दिया। अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो वीडियो पे लाइक का बटन जो है आप दबा सकते हैं। तो हरियाणा के नॉर्थ ईस्ट में अगर आप देखेंगे तो नॉर्थ ईस्ट में हमारा क्या है, ये हिमालय शिवालिक की श्रेणियां है, हिमालय का निचला हिस्सा है। प्रधानमंत्री के तहत पास कौन कौन से विभाग आ जाएंगे? यहाँ पर एटॉमिक एनर्जी है, स्पेस है, पर्सनल एंड पब्लिक ग्रीवेंस है, या ये सभी डिपार्टमेंट है। तो मोदी जी का आप डिपार्टमेंट उठा के देखेंगे तो उनके पास मुझे ऐसा लगता है कि नीति आयोग के चेयरमैन के साथ साथ ये सभी डिपार्टमेंट के हेड हैं। तो यहाँ पर जितने लोग चार नंबर बोल रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल विचारणीय है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर हमारी ये क्या है, तो ये स्मार्ट बुक का एक क्वेश्चन है। स्मार्ट बुक में आपको यहाँ पर कितने लोगों ने इस क्वेश्चन को सही किया है, कितने लोगों ने गलत किया है, कितने लोगों ने यहाँ पर इसको छोड़ा है, ये सब यहाँ पे आपको दिखाई देगा। चौदह सेकंड के अंदर आपको ये जवाब देना आना चाहिए। इनमें से किस पाठ को वेदांत के नाम से भी जानते हैं? वेदांग है, आर्यक है, उपनिषद है या ब्राह्मण है? देखते हैं कितने लोग इसका जवाब दे पाते हैं। सिर्फ पांच परसेंट लोगों ने इसका जवाब बिल्कुल करेक्ट दिया है। तो यहां पर जनता बोली है कि सर सही उत्तर होना चाहिए। मुझे भी ऐसा लग रहा है कि वेदांत मतलब जो हमारे समरी है वेदों की, उसको हम लोग वेदांत बोलते हैं। और यहां पर हमारे उपनिषद जो होते हैं, उपनिषद, ठीक है, उपनिषद को हम लोग वेदांत के नाम से जानते हैं। वेदांत ये एक सौ आठ है, जिन लोगों ने यहां पर पढ़ा होगा, हमने हमेशा बताया कि वेदांत is known as Upanishad, इनकी संख्या एक सौ आठ है।
चलिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, अकबर का गार्डियन कौन था? तो अकबर का गार्डियन थे अबुल फजल, तानसेन, बैरम खान, अमीर खुसरो में अगर हम लोग देखेंगे तो आप किसके ऊपर टिक करना चाहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर हमारे जो अकबर के संरक्षक के रूप में आप देखेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो सबसे सही जवाब होना चाहिए बैरम खान होना चाहिए। चौदह साल की उम्र में ये राजा बन गए थे, बैरम खान इनके संरक्षक के रूप में काम कर रहे थे। कांचीपुरम का जो मुक्तेश्वर का टेम्पल है, मुक्तेश्वर का टेम्पल, कांचीपुरम को डेवलप करने का जो श्रेय है वो पल्लव राजाओं को जाता है। पल्लव जो वंश के राजा थे उनको उन्होंने इसको डेवलप किया था। अब पल्लव वंश के जो राजा, उनकी खास बात है सभी राजा के पीछे वर्मन लगा होगा, ठीक है। अब आपको पता है मुक्तेश्वर मंदिर किसने बनवाया है? <laughs> यहाँ पे नरसिंह वर्मन फर्स्ट की तरफ लोग जा रहे हैं, सर नरसिंह वर्मन फर्स्ट के ऊपर टिक करिए। तो गाइज यहाँ पे नंदी वर्मन जितने लोग बोल रहे हैं, Nandi Varman is right answer. Narasimha तो भैया ऑप्शन में नहीं था। यहाँ पर जितने लोग यहाँ पर बोल रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर टू, उनको सिर्फ यहाँ पे नंबर मिलेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो कांचीपुरम इनकी कैपिटल थी। गाइस पल्लव वंश की कैपिटल क्या थी? कांचीपुरम थी, और इसके फाउंडर का नाम था शंभु विष्णु। सिम्भा विष्णु जो है वो इसके फाउंडर थे, सिम्भा विष्णु जो है वो इसके फाउंडर थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, संतोष ट्रॉफी। मुझे लगता है इजी क्वेश्चन हो गया। हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल या हमारे बैडमिंटन। सर ने क्वेश्चन पूछा है कि संतोष ट्रॉफी किससे जुड़ा हुआ है। तो गाइज ये बड़े कंफ्यूजिंग हो जाते हैं कभी कभी, बड़े मतलब गफलत हो जाती है। डूरंड कप किसका है, थॉमस कप किसका है, है ना, तो बड़ा ही कंफ्यूजिंग हो जाते हैं। तो संतोष ट्रॉफी हमने जब भी पढ़ी है फुटबॉल में ही हमको टिक करके आना है। फुटबॉल से ये हमारी है मिडरका कप और संतोष ट्रॉफी, ये दोनों हमारे फुटबॉल की हैं, याद रखिएगा। हॉकी में हमारे अल्जान शाह टूर्नामेंट हो गया, बेगम हजरत महल ट्रॉफी हो गई, झांसी रानी की ट्रॉफी हो गई, ये हॉकी से रिलेटेड है। चलिए आगे चलते अगला क्वेश्चन है, दो संगम के बीच की जो हमारी भूमि होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? दो नदियों के बीच का जो हमारा एरिया होता है उसको क्या बोलते हैं? वैली बोलते हैं, प्लेटू बोलते हैं, दुआब का एरिया बोलते हैं, इनमें से कोई नहीं। दो नदियां आ रही हैं और यहाँ से एक नदी आई, यहाँ से एक नदी आई, और ये बीच का जो हमारा मोस्ट फर्टाइल लैंड हो गया, जहां पर हमारे कुतुबुद्दीन ऐबक ने नहीं, अलाउद्दीन खिलजी ने पचास परसेंट टैक्स को बढ़ा दिया था, उसको हम लोग दुआब का एरिया बोलते हैं। Doab is the correct answer. Computer की वो कौन सी ऐसी हमारी पीढ़ी है जिसमें स्विचिंग डिवाइस के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल किया गया? गाइस हमारे कंप्यूटर के ऊपर भी आपको अपनी नजरें बना करके रखनी है, तो वह पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी, हमारे कौन से जनरेशन में स्विचिंग डिवाइस का इस्तेमाल किया गया था माइक्रो प्रोसेसर। तो गाइस पहले में थर्मोनिक वॉल्स थे, दूसरे में देखेंगे ट्रांजिस्टर थे, तीसरे में देखेंगे तो इंटीग्रेटेड सर्किट थे, और चौथे में हमारे आ जाएंगे माइक्रो प्रोसेसर, पांचवें में हमारे आ जाएंगे स्मॉल इंटीग्रेटेड सर्किट जिसको हम लोग एस एस I बोलेंगे, फिर वी एस एल I आ जाएंगे वेरी लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा चौथे में। अगला क्वेश्चन क्या है, पिंगुली जो चित्रकारी है, पिंगुली ये कहां पर आपको देखने को मिलेगी? यू पी में, महाराष्ट्र में, झारखंड में, आंध्र प्रदेश में, या आपको कहीं और लग रहा है वो भी बता सकते हैं।
तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया कि सर हमारे आपने बताया मधुबनी बताया था, आप लोगों ने जो है पटचित्र बताया था, आपने जो है वर्ली पेंटिंग बताई थी, लेकिन पिंगली के ऊपर हम बात करेंगे तो ये हमारे महाराष्ट्र, तो यहाँ पे महाराष्ट्र के ऊपर टिक करना है। पिंगली जो चित्रकारी है महाराष्ट्र में, वर्ली पेंटिंग जो है ये भी महाराष्ट्र में होती है, दोनों महाराष्ट्र की हैं। टिक करके आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री जल स्वाभिमान अभियान was launched in which of the following state? Rajasthan, Telangana, Maharashtra या गुजरात? दोस्तों क्या होना चाहिए इसका सही जवाब? तो बेटा टिक करके बैटिंग आप आज चलो, आज आप लोगों ने टिक करके बैटिंग नहीं की, अगर टिक करके बैटिंग करते तो आज हम लोग जो है वो आ, घानी की तरह, बिहार का जो घानी है तीन सौ प्लस मारते, लेकिन टिक करके बैटिंग नहीं किए। और ये हमारे लिए बहुत जरूरी है कि अगर हम लोग यहाँ पर एक साथ मिलकर के एक घंटे प्रश्नों को लगाएंगे तो ही मजा आएगा। तो यहाँ पे सही जवाब है हमारे राजस्थान में ये स्कीम की शुरुआत की गई है। हमारे हमारे पूरे इंडिया में हर घर जल योजना चल रही है, सभी को पता है, दो हज़ार चौबीस तक सभी को स्वच्छ पानी देना है। अगर उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देना है तो वो किसको देगा? सी जे आई को, पी एम को देगा, प्रेसिडेंट को देगा या स्पीकर ऑफ लोकसभा, किसको देना चाहिए? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर इसका सही जवाब है, मुझे भी लग रहा है कि सर सही जवाब होना चाहिए। हाँ, राष्ट्रपति की तरफ जनता जा रही है, सर राष्ट्रपति होना चाहिए, राष्ट्रपति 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 is right answer. आज की क्लास का जो है वो अंतिम क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। तो कडरमम हिल्स जो है ये आपको कहां पर देखने मिले? कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, केरल या महाराष्ट्र? कडरमम हिल्स की बात करेंगे। इलायची की पहाड़ियां, the garden of spice garden of India जिसको हम लोग बोलते हैं, है ना, हमारे मसालों का बगीचा कडरमम हिल्स है, काफी ज्यादा फेमस है मसालों के लिए। ये हमारे लेटराइट सॉइल से भरा हुआ है ये हमारा एरिया, जिसको हम लोग केरल में देखेंगे तो Kerala is the right answer. सभी लोगों ने यहाँ पर अच्छे से जवाब दिया। लेकिन गाइज मैं आप लोगों से बार बार बोलता हूँ, ये क्लास एक घंटे में हम लोगों ने सौ क्वेश्चन बनाए, अलग अलग तरीके के सौ क्वेश्चन। हमने बोला है कि आप हमारे साथ आइए, प्रैक्टिस करिए, सुबह करंट अफेयर्स की प्रैक्टिस करिए, मोटिवेट आप हमेशा रहेंगे। जी ए में आपको दिक्कत नहीं होने वाली, लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। जो लोग रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं या जो लोग अभी तक टेलीग्राम में नहीं जुड़े हुए हैं, आप लोगों के लिए टेलीग्राम का लिंक प्रेषित करूंगा मैं यहाँ पर, जिससे कि आपको लिंक और मेरी क्लास के पी डी एफ दोनों मिलते रहें और आप अपने जीवन में आसानी से सिलेक्शन के पथ पर अग्रसर रहे। तो सभी बच्चों के लिए यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा कि सभी बच्चे जितने भी यहाँ पर अभी तक टेलीग्राम लिंक टेलीग्राम चैनल पर मेरे नहीं जुड़े तो फटाफट ये लिंक को ओपन करिए और जो रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं अपने चैट बॉक्स को खोल लेंगे जहां पर ये मैंने लिंक प्रोवाइड करा दिया है। ठीक है, स्मार्ट बुक अमेजन पर मिलने वाली है, लिंक में हमने यहाँ डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है। आपको जो भी बुक खरीदनी है हिंदी इंग्लिश में जिस भी सब्जेक्ट की करनी है तो testbook स्मार्ट बुक जाकर के सर्च कर सकते हैं। गाइज एसएससी फ्रेशर बैच, अगर आपके बेसिक कमजोर हैं, मैथ्स हो या जीए हो या इंग्लिश हो, रीजनिंग हो, बेसिक्स के पढ़ाने के लिए इतनी सारी क्लासेस हैं। स्टार्ट अभी रिसेंट में हुआ है, है ना। इतने सारे क्वेश्चन, शायद एक किताब में इतने क्वेश्चन नहीं होते हैं। हमारे प्रैक्टिस टेस्ट यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट है, पी डी एफ है और कोड है पंकज सी, जो आपके सिलेक्शन वाला कोड है, पंकज सी सिलेक्शन वाला कोड। गाइज testbook पास, जहां पर आपको मिलते हैं इतने सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट, चौंतीस हजार मॉक टेस्ट ओपन हो जाएंगे।
वो चाहे एस एस सी का, बैंक का, रेलवे का, यू पी एस सी, सारे मॉक टेस्ट ओपन हो जाएंगे। एक साल के लिए मिलता है तीन सौ निन्यानवे रुपए में, लेकिन आज के लिए ऑफर है छह महीने का एक्स्ट्रा वैलिडिटी। गाइस चूकिए मत, अगर आपका testbook पास खत्म हो गया है या अभी तक आपने मॉक टेस्ट नहीं लिया है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के लिए बहुत ही हमारा बेनिफिट इसमें भरा हुआ है। तीन सौ निन्यानवे आम बच्चों के लिए, लेकिन आप हमारी क्लास में आते हैं कूपन कोड का इस्तेमाल करिए। यहाँ पर आप पंकज सी नहीं, पैक पास का इस्तेमाल करिए, पैक पास कूपन कोड लगाइए। जैसे ही आप ये लगाएंगे आपको तीन सौ साठ रुपए में ये मिलेगा। कभी कभी क्या होता है, स्क्रॉल आपका ईयरली पास में चला जाता है, उसको ऊपर टिक कर दोगे तो वापस से वो हमारा हमारा ईयरली पास में आ जाएगा। अट्ठारह महीने का है, ये कूपन कोड आपके सामने लिखा हुआ है। तो गाइज आपको मिल गया टेलीग्राम का लिंक। आपको पता है साढ़े दस बजे हमको आना है, तो बेटा देर किस बात की, रिकॉर्डेड फॉर्म में जो बच्चे देख रहे हैं जरूर टाइम पे आइएगा। जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, और भाई मिलते हैं कल सुबह छह बजे और अपने दो बीस की मास्टर क्लास में। Bye bye guys, take care and best of luck.